हेलो फ्रेंज मेरे चैनल में आप सबीका स्वावत है तो आज हम बनाने वाले हैं पुवा तो वैसे है बहुत बार बनाए होंगे बहुत तरीके से बनाए होंगे लेकिन आज हम बहुत आसान तरीका बता रहें तो सबसे पहले बाउल लेले हैं उसमें एक कटोरी सूजी डाल सेम उसी कटोरी से मैदा डाल देंगे तो एक कटोरी सोजी डाले हैं और दो कटोरी मैदा डाल देते हैं और सेम उसी कटोरी से एक कटोरी चीनी डाल देते हैं अब अपनी कॉंटिटी के हिसाब से कमया ज्यादा कर सकते हैं अब मावा आधी कटोरी डाल देते हैं मावा डाल छल्डार हो जाए तो गुनगे दूध रहेंगे तो यादे अच्छे रहेंगे तो अगर आप के पास कई रहेंगे तो आप पांप यह तेल गरम हो चुकिए थोड़ी थोड़ी मीडियम याज रखेंगे ज्यादा तेज नहीं रखेंगे और इस होल में हम दो चम्मच हम डाल देते हैं ड्राइफूट आप चाहे तो अपने पसंद की साब से कोई ड्राइफूट डाल सकते हैं हम तो कदुकस करके डालने हैं आ चंच हर से मिला लेते हैं, ठाकर इस तरह से हम ँले में आहीस्तिस तरग दि decision ऑडिए और इसे का फुलने लगे हहलका उपर उठने लगे तो हम इसे चम्मच से उपर चे तेल डालते जाएंगे ये बिनाợश्ぁवहद ऑना सोडा के दोस्तों तो इस तरह से ठोग जाएंगे तो फिर से एक डाल दीजिए, जट पर से पुवा बन कर तयार हो जाएंगे, आप एक बार में एक ही पुवा बनाएंगे, लेकिन हम एक बार में दो से तीन पुवा बनाने वाने देखिए, तो जब यह फिर से एक तरह से सुना रहा हो जाए, तो लट पलट कर देखिए, और केश्कांच हम मीडियों ही रखेंगे दुबारा से बता रहे हैं और जबी सुनेयरे हो जातों करची से छान लेते हैं चल्नी से चल्डेथे इससे साइड में करकर इस तरह से चंची से तेल गार देते है यह तो पर्भंबन अगर यह व्यग्लियो पसंद आतो व्यडियो को ला झाल झाल